नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। आज हम बात करने वाले हैं कक्षा 7 के लिए गणित की पाठ्यपुस्तक है, उसके अंतर्गत आने वाले अध्याय 2 की, जिसका शीर्षक है भिन्न एवं दशमलव। आज हम इसकी प्रश्नावली 2.1 की बात करेंगे। तो फिर शुरू करते हैं और सबसे पहले देखिए प्रश्न क्रमांक 1 हमारे सामने है। लिखा है प्रश्न क्रमांक 1 में कि ए से डी तक के रेखा चित्रों में निम्नलिखित को कौन दर्शाता है, यानी हमें कुल मिलाकर के सही जोड़ी बनानी है। हमारे सामने कुछ आप देख लीजिए कि हमें हल करने के लिए सवाल दिए गए हैं 1 2 3 4, और उसके सामने कुछ आकृतियां दी गई हैं, हमें सही मिलान करना है कि कौन सा है। ठीक है, तो देखिए मैं आपको एक बात बताता हूँ, यहीं बगल में मैं हल कर देता हूँ, इसके साइड में थोड़ी जगह है और आपको क्या होगा इससे समझ में भी आ जाएगा। ठीक, तो हल करते हैं बड़ी सरलता के साथ में। सबसे पहले पहला वाला, पहले वाले का मतलब क्या है पहले तो हम ये देख लेते हैं। लिखा क्या है, 2 गुणा एक बटा पाँच, यही लिखा है ना। अच्छा मुझे बताइए इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ऐसा होता है ना कि एक बटा पाँच धन एक बटा पाँच, यही करना है ना हमें। 2 से गुणा किया है मतलब उसको 2 बार होना चाहिए। ठीक है, तो अब बताइए ऐसा कौन है जिसके पास में 5 खाने हैं और एक जो है उसका उसमें से भरा हुआ है। ठीक, तो वो ये वाला दिख रहा है, देखिए ये डी वाला है ना, तो पहले का जो है वो हो जाएगा हमारा डी वाला, पहले का डी है, और हम इसे जो है यहाँ पे इस तरह से इसका मिलान भी कर सकते हैं। ठीक, इसके बाद में दूसरा वाला, दूसरे का क्या हो जाएगा, देखिए दूसरे का हो जाएगा बी। कैसे कह रहा हूं मैं, मैं आपको बताता हूं, क्योंकि, क्योंकि आप देखिए दूसरा वाला क्या दिया है, दूसरे वाले में लिखा हुआ है दो गुणा एक बटे दो, इसका मतलब क्या होता है एक बटे दो धन एक बटे दो, सही कहा मैंने। तो दूसरे का जो है वो बी ही रहेगा। इसके बाद में तीसरा वाला, तीसरे वाले का क्या आ जाएगा, तीसरे वाले का आ जाएगा ए। क्यों आ जाएगा ऐसा, क्यों कह रहा हूं मैं, क्योंकि, क्योंकि मैं आपको बता देता हूं, तीन गुणा दो बटे तीन लिखा है, जिसका मतलब होता है दो बटे तीन धन दो बटे तीन धन दो बटे तीन। स्पष्ट है, हो गया। इसके बाद में चौथा, चौथा क्या है, चौथा है क्योंकि, अ, इसका जवाब जो है चौथे का, अब देखिए मैंने आपको बताया ना तीसरे वाले का ए है हमारा, ठीक है, तो चौथा वाला जो है इसके साथ बचता है कौन सा वाला, सी, क्योंकि यहाँ पे हम सी लिख देंगे और सी इसलिए है क्योंकि लिखा है तीन गुणा एक बटे चार, मतलब एक बटे चार धन एक बटे चार धन एक बटे चार, इस तरह से। स्पष्ट है? तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये प्रश्न क्रमांक एक जो है बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। आप चाहें तो इसका जो हमने अभी हल किया है इसका आप स्क्रीनशॉट भी यहाँ पे ले सकते हैं। ठीक है, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं अगले प्रश्न की, जो है प्रश्न क्रमांक दो। क्या है? ए से सी तक कुछ चित्र दिए गए हैं, हमें बताना है, बताइए उनमें से कौन से निम्नलिखित को दर्शाता है। ठीक है, अभी बता देते हैं हम, बहुत ही सरल है। इसका भी जो हल है वो हम यहीं पे मैं इसके साइड में कर देता हूँ। तो सबसे पहला जो है, पहले वाला लिखते हैं, एक मिनट, ये स्ट्रेट लाइन नहीं हुई, हाँ पहला वाला, पहले वाले का जवाब जो है वो मैं आपको बता देता हूँ। इनमें से आएगी कौन सी आकृति पहले वाले के लिए, ये सी वाली। पहले वाले की आकृति आप लिख दीजिए उत्तर में सी। क्यों है उसके पीछे का कारण बता देता हूँ, क्योंकि तीन गुणा एक बटे पाँच दिया है, इसका मतलब एक बटा पाँच धन एक बटा पाँच धन एक बटा पाँच, यही है ना इसका मतलब, इसलिए। इसके बाद में दूसरा वाला देखिए, दूसरा वाला, दूसरे वाले का जवाब क्या आएगा, दो गुणा एक बटे तीन लिखा है, यानी दो बटे तीन, तो वो दूसरे वाले का आ जाएगा ये ए वाला। ठीक है, ए आ जाएगा, क्योंकि मैं आपको बता देता हूँ इसका भी जवाब, क्योंकि दिया क्या है, दो गुणा एक बटे तीन, मतलब होता है एक बटे तीन धन एक बटे तीन, यही होगा, तो ए आएगा इसके, और ये हो जाएगा दो बटे तीन, देखिए चित्र में दिया हुआ है स्पष्ट। इसके बाद में तीसरा वाला, तो तीसरे वाले का जो जवाब है वो क्या हो जाएगा हमारा, तीसरे वाले का जवाब हो जाएगा बी वाला, क्योंकि उसके पीछे की वजह क्या है, तीन गुणा तीन बटे चार दिया है, मतलब तीन बटे चार धन तीन बटे चार धन तीन बटे चार हो जाएगा, इस तरह से। तो आप समझ गए होंगे, मुझे उम्मीद है कि हमें जो है ये दूसरा वाला किस प्रकार से हल करना था प्रश्न। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न की, और हमारा जो अगला प्रश्न है वो है प्रश्न क्रमांक तीन। क्या दिया प्रश्न क्रमांक तीन कि गुणा करके न्यूनतम रूप में लिखिए और मिश्रित भिन्न में इन्हें हमें व्यक्त करना है। तो एक एक को हल करना पड़ेगा। चलिए एक एक को हल करते हैं। सबसे पहले पहला ही सवाल हल कर लेते हैं। क्या दिया है पहला, हमारे सामने लिखा हुआ है, क्या दिया है, आ, सात गुणा तीन बटे पाँच। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, सात के बटे में कुछ नहीं मतलब एक है, है ना। तो सात गुणा तीन बटे में पाँच लिख देंगे। सात ये कितना हो जाएगा, इक्कीस बटे पाँच। और जब इक्कीस बटे पाँच हो जाएगा तो इसको भिन्न में कैसे लिख देंगे, भाग दे देंगे इक्कीस में पाँच का, तो पाँच चौको बीस, एक बच जाएगा, है ना। तो ये हो जाएगा चार सही एक बटे पाँच। ये इसको आप इस तरह से मिश्रित भिन्न के रूप में यहाँ पे लिख देंगे और ये ही है आपका उत्तर। देखिए कितना सरल है ना, है ना। ठीक है, मिश्र भिन्न में कैसे लिखते हैं ना, जैसे आप ऐसे भाग देते हैं, है ना। तो देखिए पाँच चौको बीस और बचा एक, ठीक है। तो जो भागफल है वो ये है, जो शेषफल है वो ऊपर आता है और ये जो जिससे हम भाग देते हैं ये नीचे हर में आता है, ठीक है। समझ गए ना आप, ये मैंने आपको समझाने के लिए लिख दिया, ठीक है। अब पहला तो हो गया, दूसरा वाला करते हैं। दूसरा वाला क्या दिया है, चार गुणा एक बटे तीन। अब बताइए चार गुणा एक बटे तीन है तो बटे में तीन आ जाएगा, ऊपर हो जाएगा चार गुणा एक, क्योंकि इसके बटे में भी कुछ नहीं मतलब एक है, तो कितना हो जाएगा चार बटे तीन। और जब इसको भी भाग देंगे आप तो क्या हो जाएगा, एक सही एक बटे तीन, ठीक है। तो ये जो है आपका, ये भी आपका उत्तर हो जाएगा इसी तरह से, ठीक है। अब तीसरा वाला करते हैं। तीसरा वाला क्या है, तीसरा वाला है दो गुणा छः बटे सात बराबर से, तो सात लिख देंगे, दो गुणा छः हो जाएगा बराबर है क्या, बारह बटे सात। तो बारह में सात का भाग अगर आप देंगे तो सात एकम सात बचेगा पाँच, है ना। तो यहाँ पे इसको आप इस तरह से लिखिएगा, कैसे लिखेंगे, एक सही पाँच बटे सात। स्पष्ट है, ठीक है। इसके बाद में चौथे वाले पे आते हैं, है ना। चौथा वाला पहले प्रश्न लिख देता हूं मैं, पाँच गुणा दो बटे नौ। अब ये हो गया। अब इसको कैसे करना है हमें, हमें इसको ऐसे ही करना है कि बटे में तो आ जाएगा नौ और ये हो जाएगा पाँच गुणा दो, तो ये हो जाएगा कितना, दस बटे नौ। भाग देंगे आप इसको दस बटे नौ को, तो ये हो जाएगा एक सही एक बटे नौ। स्पष्ट है, सरल भी है, है ना। हो गया आपका, बन गया होगा आपको, है ना, आसानी से। इस तरह से ही हमें करना है, ठीक है। अब इसके बाद में जो है हम अगले पे आते हैं, वो है पांचवा। थोड़ा नीचे कर देता हूँ, पांचवा। इन पे इनके सामने उत्तर लिखना मत भूलिएगा, ठीक है। ऐसे स्टेप बाय स्टेप करिएगा। पांचवा क्या है, दो बटा तीन गुणा चार।
दो बटा तीन गुणा चार, ये है। तो ठीक है, इसको कैसे हल करेंगे आप? इसको हल करने के लिए सीधे सीधे तीन बटे में आ जाएगा, क्योंकि चार के बटे में कुछ नहीं मतलब एक है, और दो गुणा चार हो जाएगा। बताइए, दो चुके कितना होता है? आठ होता है, बटे में तीन है, बराबर से आप लिख दीजिएगा दो सही दो बटे तीन। स्पष्ट है? बताइए कितनी सरलता से हो गया, है ना? तो ये जो दो सही दो बटे तीन है, ये आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद में छठा वाला, छठा वाला क्या है बताइए? छठा वाला प्रश्न है पाँच बटे दो गुणा छः, पाँच बटे दो गुणा छः बराबर से बटे में दो लिखिएगा, पाँच गुणा छः लिख दीजिएगा तो हो जाएगा तीस बटे दो। जवाब में आ जाएगा कितना? तीस बटे दो मतलब कितना होता है बताइए मुझे? तीस बटे दो मतलब होता है आपका पंद्रह। ठीक है, या फिर इसको आप ऐसे भी कर सकते थे कि यहीं पे काट देते, दो एकम दो, दो तिया छः, पाँच गुणा तीन हो गया पंद्रह, ऐसा भी कर सकते थे। ठीक है, अब आते हैं छठे के बाद सातवें प्रश्न पे। सातवां क्या है? ये है ग्यारह गुणा सात बट चार बटा सात, ग्यारह गुणा चार बटा सात। अब इसको कैसे करेंगे आप? इसको बहुत सरलता से हल करना है, सात लिखना है, करना है ग्यारह गुणा चार। बताइए ग्यारह चौक कितना होता है? चौवालीस होता है, बटे में सात है, इसके बाद में चौवालीस बटे सात हो गया। अब अगर चौवालीस बटे सात हो जाएगा तो कितना आ जाएगा? छः सही दो बटा सात, ये हो गया। स्पष्ट है? इसके बाद में आते हैं प्रश्न क्रमांक आठ पर। ठीक है, सात के बाद प्रश्न क्रमांक आठ पर आते हैं। क्या है? बीस गुणा चार बटे पाँच, है ना? क्या है? बीस गुणा चार बटे पाँच, ये लिखते हैं बीस गुणा चार बटे पाँच। अब बताइए अगर बीस गुणा चार बटे पाँच है तो क्या हो जाएगा? चार गुणा चार हो जाएगा, है ना? ये ऐसे ही हो जाएगा चार गुणा चार। अब आप कहेंगे मैंने चार गुणा चार क्यों लिखा? क्योंकि देखिए पाँच एकम पाँच, पाँच चौको बीस, तो हो गया चार गुणा चार, बराबर से ये हो जाएगा कितना आपका? सोलह। ठीक है, ये उत्तर है आपके, उत्तर लिखना आप मत भूलिएगा। ठीक है, उत्तर। ठीक, इसके बाद में अब आते हैं नौवे पे, आठवें के बाद में नौवा वाला क्या है? नौवा वाला है तेरह गुणा एक बटा तीन, तेरह गुणा एक बटा तीन, तो इसको कैसे लिखेंगे? तेरह गुणा एक बटा तीन बराबर से तेरह बटे तीन, और तेरह बटे तीन जब ये हो जाएगा तो जवाब आ जाएगा इसका चार सही एक बटे तीन, क्योंकि तीन चौको बारह होता है, तेरह में से बारह जाएगा तो एक बचेगा, तो शेषफल ऊपर आ जाएगा, है ना, इस तरह से।
ठीक है, इसके बाद में अब दसवां करते हैं। दसवां क्या दिया हुआ है? दसवां हमारे सामने है पंद्रह गुणा तीन बटा पाँच। क्या है? पंद्रह गुणा तीन बटा पाँच। पाँच एकम पाँच, पाँच दिया पंद्रह, हो गया तीन गुणा तीन बराबर नौ। उत्तर लिखना मत भूलिएगा। ठीक है, तो इस तरह से बच्चों ये हमारा प्रश्न क्रमांक तीन यहाँ पे पूरा हो गया है, है ना। अब हमें क्या करना है? अब हमें प्रश्न क्रमांक चार को हल करना चाहिए। प्रश्न क्रमांक चार पर आ जाते हैं। ये है प्रश्न क्रमांक चार। क्या दिया है प्रश्न क्रमांक चार में कि छायांकित कीजिए। ठीक है, छायांकित करना है यानी हमें इन गोलों में, इन त्रिभुजों में, इन वर्गों में छायांकित इन्हें करना है, यानी इनमें शेडिंग करनी है। ठीक है, अभी कर देंगे। लिखा है पहला वाला बक्सा ए के वृत्तों का एक बटा दो भाग। ठीक है, एक बटा दो भाग करना है ना, तो एक बटा दो भाग मतलब आधा होता है, है ना। तो ए वाले में मुझे एक बात बताइए, कितने गोले दिख रहे हैं आपको? तो तीन, तीन छः, तीन नौ, तीन बारह। तो एक बटा दो करना है यानी आधा करना है ना। तो देखिए मैंने आधे को मैं छायांकित कर दिया इस तरह से। ठीक है, आप जो है गोले से बाहर मत निकलने दीजिएगा, ठीक है ना, पेंट को जब आप छायांकित करेंगे। मैंने तो यहाँ पे इसमें छायांकित किया है इसलिए ये इस तरह से दिख रहा है आपको। ठीक, इसके बाद में बी वाला बोल रहा है इनको त्रिभुजों का दो बटा तीन भाग करना है। अच्छा बताइए, दो बटा तीन मतलब तीन भाग हैं उनमें से दो करना है, है ना। तो तीन भाग में से दो भाग कर देंगे तो ये इस तरह से ये छायांकित हो जाएंगे। ठीक है, फिर लिखा है बक्सा सी के वर्गों का तीन बटा पाँच, यानी पाँच में से तीन भाग, तो ये हो गया। ठीक है, कुल पांच लाइनें थी खड़ी, तो हमने तीन को कर दिया इस तरह से, तो ये हो गया हमारा कितना, मतलब तीन बटे पाँच भाग। इनको हल करने का तरीका बताता हूँ मैं आपको बहुत सरलता से कि कैसे हल किया जाएगा। जैसे ए वाले का, ठीक है, एक बटा दो भाग करना था, है ना, तो कुल कितने गोले थे? बारह। गिनिए, एक दो तीन चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, है ना। तो एक बटा दो बोला ना हमें, तो एक बटा दो गुणा बारह करो आप, एक बटा दो गुणा बारह कर दो आप, तो कितना आ जाएगा, दो एकम दो, दो छंग बारह, मतलब कि छः व्रत को आपको इसमें शेडिंग करनी थी। स्पष्ट है। इसके बाद में बोला है क्या कि त्रिभुजों का दो बटा तीन भाग, तो कुल कितने त्रिभुज थे, कुल कितने त्रिभुज थे, एक दो तीन, तीन एकम तीन, तीन दो छः, तीन तिया नौ, नौ है ना। तो दो बटा तीन करना था नौ का, यही मतलब हुआ इसका, तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, तो दो तिया कितना हो गया, छः, छः त्रिभुज।
इस तरह से। इसके बाद में तीसरे में तीन बटा पाँच भाग करना था इन वर्गों का, तो कुल कितने वर्ग हैं? तीन, तीन छः, तीन नौ, तीन बारह, तीन पंद्रह, है ना। तो आपको बस कुछ भी नहीं करना था, तीन बटा पाँच करना था पंद्रह का, और ये हो जाएगा पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, तीन तिया नौ, और हमने यहाँ पे नौ वर्गों को जो है शेडिंग कर दी। ठीक है, इस तरह से इसे हल करना होता है। तो मुझे उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि प्रश्न क्रमांक चार को किस प्रकार से हमें हल करना था। अब हम आते हैं, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं प्रश्न क्रमांक पाँच की। क्या है प्रश्न क्रमांक पाँच बताइए, ज्ञात कीजिए। पहला वाला सबसे पहले ज्ञात करते हैं। ए वाला क्या लिखा हुआ है? लिखा है दो दिए हैं इसमें, पहला चौबीस का एक बटा दो और दूसरा दिया है छियालीस का एक बटा दो। ठीक है, तो पहले पहला ही वाला हल करते हैं, है ना। तो पहला वाला हल करने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें, सबसे पहले सबसे पहले पहला वाला चौबीस का एक बटे दो है ना, इसका मतलब है कि चौबीस का गुणा करना है एक बटे दो में, तो ये हो जाएगा बारह गुणा एक यानी कि बारह। फिर दूसरे का छियालीस का एक बटे दो मतलब छियालीस गुणा एक बटे दो बराबर से दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तिया छः यानी तेईस, इसका उत्तर आ जाएगा। ठीक है, अब बी वाले का, बी वाले में क्या दिखा, पहला क्या लिखा है बताइए। पहला लिखा है अट्ठारह का दो बटा तीन, तो इसी को पहले हल कर लेते हैं। अट्ठारह गुणित दो बटा तीन, तीन एकम तीन, तीन तीन अट्ठारह, छः दूनी बारह, इसका जवाब आ जाएगा कितना, बारह। ठीक है, अब इसका दूसरा वाला हल करते हैं। बी का क्या दिया है, सत्ताईस का दो बटा तीन, तीन एकम तीन, तीन नम सत्ताईस, तो बराबर से हो जाएगा नौ गुणा दो यानी अट्ठारह, ये हो गया इसका अठारह। फिर सी वाले का, सी वाला क्या दिया है, ए पहला वाला सोलह का तीन बटे चार, ठीक है, चार एकम चार, चार चौक सोलह, तो ये हो जाएगा चार गुणा तीन यानी बारह, ये आ गया इसका। और दूसरा वाला जो है वो क्या दिया है, छत्तीस का तीन बटा चार, चार एकम चार, चार नम छत्तीस यानी नौ गुणा तीन, ये आ जाएगा इसका सत्ताईस। ठीक है, इसके बाद में डी वाला, डी वाले में पहला वाला क्या दिया है, बीस का चार बटा पाँच बराबर पाँच एकम पाँच, पाँच चौको बीस, तो हो जाएगा चार गुणा चार यानी सोलह। ठीक है, और इसका दूसरा वाला जो है वो क्या हो जाएगा, पैंतीस का चार बटा पाँच, तो पाँच एकम पाँच, पाँच सात पैंतीस, तो हो जाएगा सात गुणा चार यानी अट्ठाईस। तो ये जो है इसका हो गया डी वाला। ठीक है, बताइए कितना सरल था, बहुत सरल है ना, कितनी आसान प्रश्नावली है, कितने सरल गणित है, कितनी खूबसूरती से आपको करना है, ये आपको देखना पड़ेगा। इसके बाद में अब हम आते हैं प्रश्न क्रमांक छः पे। ठीक है, प्रश्न क्रमांक छः पे आते हैं और अब आप मुझे बताइए क्या है प्रश्न क्रमांक छः। प्रश्न क्रमांक छः है कि गुणा कीजिए और मिश्रित भिन्न के रूप में व्यक्त कीजिए। ठीक है, अभी कर देते हैं, बहुत सरल है। सबसे पहले पहला वाला करके बताता हूँ। ए वाला क्या लिखा है, तीन गुणा पाँच सही एक बटा पाँच बराबर से हल कैसे होगा, तीन गुणा पचम पच्चीस और एक छब्बीस, तो ये हो जाएगा छब्बीस बटे पाँच, यही होगा। ठीक है, और अच्छे से लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन गुणा छब्बीस बटे पाँच, और अच्छे से लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, अठहत्तर बटे पाँच, और अगर इसको भाग देंगे तो मिश्रित भिन्न के रूप में ये क्या आ जाएगा, पाँच से भाग देंगे तो पंद्रह बार जाएगा, पचहत्तर आएगा तो पंद्रह भागफल आ जाएगा, तीन बच जाएगा, अठहत्तर में से पचहत्तर गया तो, तो लिख दीजिएगा पंद्रह सही तीन बटे पाँच, ये आपका उत्तर हो गया इसका। कितना सरल है। चलिए अब हम बी वाला करते हैं। क्या है बी वाला, पाँच गुणा छः सही तीन बटे चार। हल करते हैं तो हो जाएगा पाँच गुणा छः चौको चौबीस, पच्चीस छब्बीस सत्ताईस बटे चार बराबर से, अब बताइए सत्ताईस में अगर पाँच का गुणा करेंगे तो आ जाएगा एक सौ पैंतीस बटे चार, फिर अगर एक सौ पैंतीस में चार का भाग देंगे तो आपका आ जाएगा तैंतीस सही, तैंतीस सही तीन बटे चार, और ये आपका हो जाएगा इसका उत्तर। ठीक है, मैं आपको विधि बता रहा हूँ, इस तरह से आपको करना रहेगा। इसके बाद सी वाले पे आते हैं। सी वाला क्या दिया हुआ है, सी वाला दिया हुआ है सात गुणा कितना दिया है, दो सही एक बटे चार। ठीक है, एक मिनट, इसमें सी वाला नहीं दिया हुआ है, A B D E F है ना। ठीक है, कोई बात नहीं, सी वाला जो है वो मैं आपको बता देता हूँ, A B C D E F, total पाँच प्रश्न, छः प्रश्न थे इसमें। ठीक है, कोई बात नहीं, मैं बता देता हूँ। वो था सात गुणा दो सही एक बटे चार, तो बराबर से हो जाएगा सात गुणा चार दूनी आठ और एक नौ बटे चार, तो ये हो जाएगा आपका सात नम तिरसठ बटे चार, और ये हो जाएगा आपका फिर भाग दे देंगे तो पंद्रह सही तीन बटे चार, ये उत्तर हो गया आपका, ठीक है। इसके बाद में डी वाला क्या दिया है, चार गुणा छः सही एक बटे तीन, तो बराबर से आप कितना लिख देंगे इसको, चार गुणा तीन छिंग अठारह और एक उन्नीस बटे तीन बराबर से उन्नीस चौक कितना हो जाता है छिहत्तर, है ना, छिहत्तर बटे तीन और बराबर से हो जाएगा पच्चीस सही एक बटा तीन। जब आप तीन से भाग देंगे तो पच्चीस तिया पचहत्तर होता है, आप जानते हैं ना, तो इसलिए आ जाएगा और ये आपका उत्तर होगा, ठीक है। इसके बाद में ई वाला करते हैं। अब क्या दिया है, तीन सही एक बटे चार गुणा छः, तीन सही एक बटे चार गुणा छः, छः ही है ना, हाँ, बराबर से अब ये हो जाएगा चार तिया बारह और एक तेरह गुणा छः बटे चार, तेरह छिंग होता है अठहत्तर बटे चार, बराबर से अठहत्तर बटे चार होता है, है ना। तो ये अब हमारा कितना आ जाएगा, यहाँ पे दो से कड़ी आएगा ये, तो हो जाएगा अठहत्तर को काट देंगे तो उनचालीस बटे दो, बराबर से भाग देंगे तो हो जाएगा उन्नीस सही एक बटे दो, इस तरह से, ठीक है, ये भी हो गया। फिर एफ वाले की बारी, अब क्या दिया है वो, तीन सही दो बटे पाँच गुणा आठ, तीन सही दो बटे पाँच गुणा आठ, पाँच तिया पंद्रह और एक, पंद्रह और दो सत्रह, है ना, सत्रह गुणा आठ बटे पाँच, ये हो गया इस तरह से। इसके बाद में सत्रह अट्ठे हो जाएगा एक सौ छत्तीस बटे पाँच, बराबर से आ जाएगा सत्ताईस सही एक बटे पाँच, ये आपका उत्तर हो जाएगा, जैसे ये भी आपका उत्तर था, ठीक है। तो ये हो गया आपका प्रश्न क्रमांक छः यहाँ पे हल, है ना, ठीक है। अब इसके बाद में और एक प्रश्न दिया है, प्रश्न क्रमांक सात और अच्छा आठ भी है, ठीक है। प्रश्न क्रमांक सात पे आते हैं। क्या है प्रश्न क्रमांक सात, ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करना है, ए के लिए दो प्रश्न है और बी के लिए भी दो प्रश्न है, ठीक है, बहुत सरल है। अभी करते हैं सबसे पहले ए वाले की बारी। ए वाले में सबसे पहले पहला वाला क्या है, दो सही तीन बटे चार का एक बटे दो, यानी इसका गुणा करना पड़ेगा एक बटे दो से, ठीक है। तो ये हो जाएगा कितना, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ और तीन ग्यारह, है ना, तो हो जाएगा ग्यारह बटे चार गुणा एक बटे दो, तो बराबर से हो जाएगा ग्यारह बटे आठ, फिर भाग देंगे तो मिश्रित भिन्न में आ जाएगा एक सही तीन बटे आठ। ये आपका उत्तर हो गया एक का पहले वाले का। एक का दूसरा क्या दिया है बताइए, चार सही दो बटा नौ गुणा एक बटा दो, नौ चौक छत्तीस और दो अड़तीस है ना, तो ये हो जाएगा अड़तीस बटा नौ गुणा एक बटा दो, तो दो एकम दो, दो उन्नीस जा अड़तीस, तो ये हो जाएगा उन्नीस बटा नौ, और इसको जब आप भाग देंगे नौ से उन्नीस को तो यहाँ पे आपका जो जवाब है वो आ जाएगा दो सही एक बटा नौ। ये आपका इसका उत्तर हो गया। इसके बाद अब बी वाला है, बी वाले का जो पहला है वो क्या दिया है, तीन सही पाँच बटा छः गुणा पाँच बटा आठ। चलिए ठीक है, इसको अभी कर देते हैं। तो ये हो जाएगा सरलता से, कैसा हो जाएगा सरलता से, पाँच बटा आठ गुणा छः तिया अठारह और पाँच तेईस है ना, तो तेईस बटा छः हो गया। अब गुणा ही करना पड़ेगा, कट तो कुछ भी नहीं रहा है, तो आठ छः नीचे अड़तालीस हो गए, पाँच तिया पंद्रह का पाँच हासिल आया, पाँच दूनी दस और ग्यारह, एक सौ पंद्रह बटे अड़तालीस बराबर। अब इसको भाग दे देंगे चार से, तो चार से भाग दे देंगे तो ये हो जाएगा दो सही उन्नीस बटे अड़तालीस, और ये आपका जो है उत्तर है, आप याद रखेंगे। ठीक, इसके बाद में इसका दूसरा वाला क्या है, इसका दूसरा वाला नौ सही दो बटे तीन का पाँच बटा आठ। ठीक है, तो तीन नम नौ तिया सत्ताईस और दो उनतीस है ना, तो ये क्या हो जाएगा उनतीस बटे तीन है ना, यही होगा। तो इसको ऐसा लिख देंगे उनतीस बटे तीन गुणा पाँच बटे आठ। अभी भी कुछ नहीं कट रहा है तो गुणा कर देंगे तो नीचे क्या जाएगा आठ तिया चौबीस और ऊपर आ जाएगा पाँच नम पैंतालीस का पाँच चौदह, एक सौ पैंतालीस बटे चौबीस। इसको जब आप भाग देंगे तो ये आ जाएगा चौबीस चार कम पचास पच्चीस, ठीक है, छः सही एक बटा चौबीस, और ये आपका उत्तर हो गया। ठीक है, तो इस तरह से आपको ये हल करना पड़ेगा पहला और दूसरा प्रश्न क्रमांक सात का, ए और बी वाला, इसके दो दो प्रश्न। अब आते हैं प्रश्न क्रमांक आठ पर, देखते हैं क्या कुछ खास है हमारे लिए करने के लिए इस प्रश्न में। प्रश्न ये दिया हुआ है प्रश्न क्रमांक आठ कि विद्या और प्रताप पिकनिक पर गए हैं। भाई पिकनिक जाना तो मुझे भी बहुत पसंद है और आप लोग भी ज़रूर जाते रहते होंगे। तो ऐसे ही विद्या और प्रताप भी गए हैं। उनकी माँ ने उन्हें पाँच लीटर पानी वाली एक बोतल दे दी है। अब विद्या ने क्या किया, कुल पानी का यानी पाँच लीटर का दो बटे पाँच उपयोग कर लिया और बचा हुआ जो पानी था वो प्रताप ने पी लिया। तो अब बताओ कि विद्या ने कितना पानी पिया, पहली बात, और दूसरा पानी की कुल मात्रा का कितना भिन्न प्रताप ने पिया, यानी कितना प्रतिशत प्रताप ने पिया। ठीक है, तो अब इसको एकदम स्टेप बाय स्टेप हल करेंगे, ठीक है, सरलता से। कैसे हल करेंगे देखिए बताते हैं। सबसे पहले तो लिखिएगा दिया है, दिया है, ठीक है, क्या दिया है मुझे बताइए। दिया है कि बोतल में पानी की कुल मात्रा, ये तो दिया हुआ है हमें कि बोतल में पानी की कुल मात्रा कितनी है। माँ ने कितना दिया था दोनों को पिकनिक पे, पाँच लीटर दिया था, ठीक। अच्छा, अब पहली स्थिति के अनुरूप हमें बताना है कि विद्या ने कितना पानी पिया, ठीक है। तो विद्या द्वारा पानी का उपयोग, ठीक है, कैसे बताएंगे? पाँच लीटर पिया ना उसने, तो इसका पाँच लीटर में का कितना पिया, दो बटा पाँच, तो कितना हो जाएगा, पाँच से पाँच कट गया, कितना बचा, दो लीटर। तो इसका मतलब विद्या ने कितना पिया, दो लीटर पानी पिया, ठीक है। चाहे तो लिख भी दीजिए कि अतः विद्या ने दो लीटर पानी पिया, ठीक हो गया। इसके बाद दूसरी स्थिति में हमें बताना है पानी के कुल मात्रा का कितना भिन्न प्रताप ने पिया, ठीक है, प्रताप का भी निकाल लेते हैं। तो अब लिखिएगा प्रताप द्वारा पानी का उपयोग कितना पिया उसने, तो देखिए मैं यहाँ आपके सामने लिखता हूँ, मुझे बताइएगा। बोतल का, बोतल का एक ऋण दो बटा पाँच भाग है ना, एक बोतल में से दो बटे पाँच तो किसने पी लिया था, विद्या ने, तो एक में से, एक बोतल में से उतना भाग तो हटा ही देंगे ना हम, तो ठीक है। अब कितना आ जाएगा ये, यानी पाँच ऋण दो बटा पाँच बराबर से हो जाएगा तीन बटा पाँच भाग। दरअसल इसको सरल भाषा में अगर समझना है तो पाँच लीटर कुल पानी था, इसका दो भाग किसने पी लिया, विद्या ने, तो कितना भाग बचेगा, पाँच में से दो गया तीन, तो तीन बटा पाँच भाग जो है वो प्रताप का होगा, ठीक है ना। तो बस हमने वही किया है, तीन बटा पाँच भाग हो गया, ठीक है। तो इसीलिए अब इसको आप ऐसे हल कीजिएगा कि इसलिए प्रताप द्वारा पानी जो पिया गया है ना, ये पिया गया पानी लिख दीजिएगा, पिया गया पानी बराबर कितना हो जाएगा, हो जाएगा तीन बटा पाँच गुणा टोटल कितना था, पाँच है ना, तो पाँच से पाँच कट जाएगा, बचेगा कितना, तीन लीटर हो गया। तो अब आप लिख दीजिए कि अतः प्रताप ने कुल पानी का पानी का तीन बटा पाँच, तीन बटा पाँच भाग पिया, यही आपका क्या है, उत्तर है। ठीक है, इस तरह से हमें ये प्रश्न हल करना था। अब और कोई प्रश्न यहाँ पे नहीं है इस प्रश्नावली में, तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह प्रश्नावली बहुत अच्छे से समझ में आई होगी और आपको समझ में आ गया होगा कि इसे हम किस तरह से इन प्रश्नों को हल कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको अगर ये वीडियो पसंद आया हो, समझ आया हो, तो आप ज़रूर इस वीडियो की लिंक को साझा कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों, मित्रों, साथियों, सहपाठियों, परिजनों के साथ, ताकि वे लोग भी देखें इस वीडियो को और समझ पाएँ इस जानकारी को। बाकी फिर मेरी आपसे बहुत जल्द मुलाकात होगी अगली नई जानकारी के साथ, अगले नए अध्याय के साथ, नए वीडियो में, और तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।